आदाब नाजरीन, GADYAL NEWS 24/7 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ SabreenaMehraj। तो चले सबसे पहले नजर डालते हैं दिन भर की चंद अहम सुर्खियों पर। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की वैष्णव देवी श्राइन बोर्ड और एसएमवीडी गुरुकुल के यौम तासीस की तकरीब में शिरकत। बदउनवानी से पाक जम्मू कश्मीर मौजूदा इंतजामिया का मिशन और अहम तरीन तरजीह चीफ सेक्रेटरी। एलओसी के करीब मशकूक नकलो हरकत के बाद तलाशी ऑपरेशन जारी। सुप्रीम कोर्ट ने लद्दाख तरक्कियाती कौंसिल के इंतखाबात का नोटिफिकेशन कालअदम करार दे दिया। और कश्मीर रिक्शा एसोसिएशन का ई रिक्शा ऑपरेशन के खिलाफ श्रीनगर में एहतजाज। अब पेश हैं खबरों की तफसील। कटरा में श्री माता वैष्णव देवी श्राइन बोर्ड और एसएमवीडी गुरुकुल के यौम तासीस की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने बतौर मेहमान खुसूसी के शिरकत की, जबकि इस तकरीब में श्राइन बोर्ड के जिम्मेदार और एसएमवीडी गुरुकुल में तैनात असातिज़ा और तलबा ने भी शिरकत की। न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक कटरा में श्री माता वैष्णव देवी श्राइन बोर्ड और एसएमवीडी गुरुकुल के यौम तासीस की तकरीब के मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने गायत्री भवन बोर्ड के मुलाजमीन के लिए एक रिहायशी कॉम्प्लेक्स श्राइन एरिया में ज़ेरी ज़मीन केबलिंग प्रोजेक्ट और गुरुकुल में इजाफी खाने और रिहाइश का इफ्तिताह किया। तकरीब से खिताब करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि हुकूमत बोर्ड के मुलाजमीन की हिफाजत और फलाह व बहबूद के लिए पुरअज़्म है। करप्शन से पाक जम्मू कश्मीर हफ्ता के तीसरे दिन chief secretary doctor Arvind Kumar Mehta ने आज तमाम स्टेक होल्डर्स बशमूल डिप्यूटी कमिश्नरों, पीआरआई मेम्बरान, प्रभारी यानी इंचार्ज अफसरान, मुतल्लिका महकमों के सरकारी अफसरान के साथ वर्चुअल बातचीत और आम लोगों को ज़मीन पर मुहिम की पेशरफ्त का पहले हाथ से जायजा लेने का सिलसिला जारी रखा। आपको बताते चले कि न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक अपनी बातचीत के दौरान chief secretary doctor Arvind Kumar Mehta ने सभी को करप्शन की लानत के बारे में आज़ादाना तौर पर बात करने की तरगीब दी ताकि निज़ाम से बुराई को मौसर तरीके से ख़त्म किया जाए। उन्होंने कहा कि सिर्फ इसके बारे में बात करने से ही इसके असरात के बारे में वाज़ेह अंदाज़ा हो सकता है और मज़ीद कार्रवाई की ज़रूरत है। जम्मू कश्मीर के पुलिस सरबराह दिलबाग सिंह का कहना है कि यूनियन टेरिटरी के मुख्तलिफ हिस्सों से जो मिलिटेंट पनाह लेने के लिए पाकिस्तान चले गए हैं उनकी जायदाद को मुंसलिक किया जा रहा है और यह सिलसिला जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि हमारे पास जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले मिलिटेंटों की एक फहरिस्त है जो पाकिस्तान चले गए हैं। उनका कहना था कि इन मिलिटेंटों पर कड़ी नज़र रखी जा रही है क्योंकि ये लोग सरहद पार बैठकर दहशतगर्दी को फ़रोग दे रहे हैं। इन बातों का इजहार पुलिस चीफ ने राजौरी में एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया।
सुप्रीम कोर्ट ने आज लद्दाख खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्कियाती कौंसिल के इंतखाबात के नोटिफिकेशन को मनसूख कर दिया, जो 10 सितंबर को होने वाले थे। सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला नेशनल कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार को हल के निशान से इनकार को चैलेंज करने वाली पिटीशन के पस मंजर में आया है। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए एक बड़ी राहत के तौर पर आया है, क्योंकि उसके उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान के तौर पर हल इस्तेमाल करने की इजाज़त दी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने आज पुंछ जिले में लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब मुश्तबा नकलो हरकत देखने के बाद तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। दिफाई जराये ने बताया कि यह ऑपरेशन सावेजिया सेक्टर में दिन के अवाइल में शुरू किया गया था और आखिरी इत्तलात मौसूल होने तक जारी था। उन्होंने बताया कि फौजियों ने मुश्तबा जंगजू के एक ग्रुप की नकलो हरकत को देखा जो सरहद पार से इस तरफ घुसने की कोशिश कर रहे थे। हमारे नुमाइंदे कौसर गुल की रिपोर्ट के मुताबिक हफ्ता भर जारी रहने वाली भ्रष्टाचार मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम के बैनर तले महकमा जल शक्ति कुलगाम ने आज यहाँ नए कॉन्फ्रेंस हॉल कुलगाम में एक खुसूसी कैंप का इनेकाद किया। आपको बताते चले कि प्रोग्राम का इफ्तिताह deputy commissioner Kulgam doctor Bilal Mohiuddin Bhat ने किया। इज्तिमा से खिताब करते हुए deputy commissioner doctor Bilal Mohiuddin Bhat ने कहा कि इस हफ्ता तवील प्रोग्राम के इनेकाद का मकसद करप्शन का खात्मा और शफाफ और जवाबदेह तर्ज हुक्मरानी को फ़रोग देना है। नुमाइंदे प्रिंस अयाज की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर अरविंद कुमार मेहता ने आज जिला इंतजामिया बांदीपोरा की तरफ से मुनअकिदा एक ब्लॉक दिवस तकरीब के दौरान नेजबल और कावपोरा गाँव के पंचायती राज इदारों के पी आर आईज के नुमाइंदों के साथ अमली तौर पर बातचीत की। इस मौके पर deputy commissioner Bandipora doctor Owais Ahmad भी मौजूद थे। इस मौके पर दीगर के अलावा डी डी सी मेम्बरान, तमाम ज़िले और सेक्टरल अफसरान के अलावा लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। इस मौके पर सी एस ने कहा कि भ्रष्टाचार मुक्त जे एंड के हफ्ता जम्मू कश्मीर इंतजामिया की तरफ से सरकारी अवामी ज़िंदगी के तमाम सतहों से बदउनवानी को ख़त्म करने की एक वक्फ कोशिश है और हफ्ता भर के प्रोग्राम के दौरान कई सरगर्मियों का शेड्यूल तरतीब दिया गया है। क्या कुछ मजीद है, आए देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
तो हमारा ब्लॉक दिवस रहता है, इसमें नॉर्मली पब्लिक के साथ इंटरेक्शन होता है, क्या इश्यूज़ हैं, और जो हमारे लेवल पे बाहर भी होते हैं, डिपार्टमेंटल होते हैं, जैसे कि ये सुंबल का जो फुट ब्रिज है इसका था, आ, क्योंकि डिपार्टमेंटली अलॉटेड था और इसका काम चल रहा था बट पूरी तरह से नहीं हो पाया। अब इसका वो टेंडर कैंसिल किया गया। लोगों की रिकमेंडेशन पे हमने यहाँ से आगे अपनी किया। आज एक्सियन साहब के एक्सियन साहब ने इस बारे में बताया है कि अब इसको फ्रेश काम को शुरू किया जा रहा है। मुझे उन्होंने बताया कि सी आर एफ में डाला गया है, अब किस स्कीम में स्टार्ट होता है वो देख लेते हैं। बट ये जो कनेक्टिविटी के इश्यूज़ है ये हमारी प्रायोरिटी रही है। बांडीपुरा भ्रष्टाचार मुक्त वीक चल रहा है, उसके तहत भी हर एक पंचायत में और जगह जगह पे लोगों के साथ इंटरेक्शन हो रही है। कोशिश ये की जा रही है लोगों को बताने की कि मजबूर हो सकता है कि उसका काम ना हो रहा हो, तो वो सब चीज़ें, वो सब इश्यूज़ हटाने के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या किया है। जैसे डिजिटल सर्विसेज आई हैं जिसकी वजह से आप घर बैठे बैठे भी कोई भी सर्विस के लिए अप्लाई कर सकते हैं और टाइम बाउंड मैनर में वो सर्विस मिलनी है। आज के टाइम पे कोई ऐसा काम नहीं है जो बिना टेंडरिंग के हो रहा हो, जो कि एक बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ा मूव रहा है ये गवर्नमेंट का, हम शिफ्ट कर पाए इसमें। और उसके साथ साथ जब हमारे पिछले दो साल से आप देखेंगे जो हमारा बजट है डिस्ट्रिक्ट का वो सात सौ साढ़े सात सौ करोड़ रहा है, उससे पहले सौ करोड़ एक रहा करता था। तो इतना बड़े
हमारे नुमाइंदे जहांगीर खान की रिपोर्ट के मुताबिक सोपोर के बारामुल्ला ज़िले के गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल बोटेंगू ने आज यौम असातिज़ा मनाया, जिसमें आमतौर पर तालिबात ने अपने असातिज़ा के लिए अपनी मोहब्बत और एहतराम का इजहार करते हुए इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी जी प्रोफेसर जी एम कावा और मुफ्ती अब्दुल रशीद मेहमान खुसूसी थे। तकरीब में तलबा और एच ओ आई हाजी निसार अहमद कनाई के अलावा बी डी सी के मेंबर जनागीर लोन इमरान और जनागीर के बुजुर्ग शहरियों ने शिरकत की। इस मौके पर मुख्तलिफ मुकर्ररीन ने सेहतमंद मुशायरे में उस्ताद की अहमियत पर रोशनी डाली। अपने खिताब में मुख्तलिफ मुकर्ररीन ने असातिज़ा को रोशनी का चिराग और कौम के मेमार करार दिया, जो तलबा की ज़िंदगी की तश्कील में कलीदी किरदार अदा करते हैं। क्या कुछ मजीद है, आए देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
दिन जो है, जो टीचर्स डे है, आज के दिन पे मेरा ये कहना है कि जो टीचर है ये एक सोसाइटी का, it is just like a salt of that very society. अब मेरी मैसेज है आज टीचर्स टीचर्स डे पे, ये चूँकि टीचर्स को ही एड्रेस है, मेरा मानना यह है कि जब तक न टीचर मुताला करे, जब तक न जब तक न टीचर खुद पढ़े और जब तक न टीचर में नयापन खुद हो, अफकार ताज़ा हो, तब तक वो स्टूडेंट्स को ज़्यादा संवार नहीं पाए।
ज़िला पुंछ के मंडी सरहदी इलाके में दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाते हुए सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़श्ता शब दो जंगजू को जाँ बहक किया है। दिफाई ज़राए ने बताया कि फौज ने दो जंगजू को लाइन ऑफ कंट्रोल अबूर करते और सरहद के इस तरफ आते हुए देखा, जिसके बाद फौज और जम्मू कश्मीर पुलिस ने फौरी तौर पर जंगजू को रोकने के लिए मुश्तरक ऑपरेशन शुरू किया। Lieutenant colonel Sunil Barthwal P R O Jammu ने कहा कि दुश्मनों के इलाके घने जंगल और खड़ी मैलान का इस्तेमाल दहशतगर्दों ने अपने फौजियों पर भारी मिकदार में गोलाबारी करने के लिए किया। अगले रोज तक जारी रहने वाली फायरिंग के तबादले में दोनों दहशतगर्द मारे गए। मुस्तफ़ा जमील की रिपोर्ट के मुताबिक Jammu and Kashmir academy of art culture and languages के एहतमाम से जारी सकाफती मेला सीरीज के तहत आज girls higher secondary school Bijbehara में सकाफती मेले का इनेकाद किया गया। ये मेला आने वाले महीनों में कश्मीर डिवीजन के तमाम अजला में मुनक्किद होने वाले मेलों की सीरीज का सातवां सकाफती मेला था। इस सकाफती मेले में फ़न और सकाफत के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले फ़नकारों की तरफ से मुख्तलिफ तमद्दुनी और सकाफती प्रोग्राम पेश किए गए। तकरीब के आगाज़ में in charge officer divisional office Kashmir cultural academy doctor Farooq Anwar Mirza ने मेहमानों, फनकारों, तालिबात और हाजरीन का इस्तकबाल किया। उन्होंने अपने इस्तकबालिया में कहा कि कश्मीर के फ़न और सकाफत को फ़रोग देने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाए जा रहे हैं और ये मेला इसी सिलसिले की एक कड़ी है। तकरीब पर तहसील मजिस्ट्रेट गुलाम रसूल मेहमान खसूसी की हैसियत से तकरीब पर मौजूद थे। उनके अलावा chief education officer Bijbehara Abdul Rashid, in charge executive officer municipal council Bijbehara Saeed Abbas, principal girls higher secondary school Bijbehara Ruby Jan भी ऐवान सदारत में मौजूद थी। आपको बताते चले कि इस प्रोग्राम में सकाफती मेले में मारूफ कलमकार और ब्रॉडकास्टर जाहिद मुख्तार ने ज़िला अनंतनाग का सकाफती मंजरनामा पेश किया है। आपको बताते चले कि मुशायरे में मुजफ्फर हुसैन दिलबर, इफ्तिखार अंजुम, अब्दुल गनी शाह, निसारुल्लाह, शहबाज फारूक, शेख आशिक ने अपना मंजूम कलाम पेश किया। आपको बताते चले कि तकरीब की निज़ामत के फ़राइज़ शाहीन महाजन ने अंजाम दिए, जबकि एडिटर इंसाइक्लोपीडिया कश्मीर याना डॉक्टर सईद इफ्तिखार ने मेहमानों, मकामी बाशिंदों और तलबा व तालिबात का शुक्रिया अदा किया। तकरीब पर और शख्सियात के अलावा डॉक्टर शबनम रफ़ीक, डॉक्टर गुलजार अहमद राथर, जमील अंसारी, अशफाक अहमद, गुरमीत सिंह और अब्दुल गनी शाह भी मौजूद थे। और ऑल कश्मीर रिक्शा एसोसिएशन ने आज प्रेस कॉलोनी में जमा होकर ई रिक्शा ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज दर्ज किया। एहतजाजियों ने अपने हाथों में बैनर्स उठा रखे थे और वो अपने मुतालबात के हक में जमकर नाराबाजी कर रहे थे। इस मौके पर एसोसिएशन के सेक्रेटरी जावेद अहमद ने मीडिया को बताया, हम श्रीनगर में चल रहे गैर कानूनी ई रिक्शा ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने इस मामले को लेकर कई बार एहतजाज किया, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी जा रही है। उनका कहना था कि हम इस सिलसिले में आरटीओ और एसएसपी साहब के पास भी गए, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। मौसूफ सेक्रेटरी ने कहा कि इस ऑपरेशन से हमारा रोज़गार मुतासर हो रहा है। नाजरीन, ये था आज का खबरनामा। इसी के साथ मुझे भी इजाज़त दीजिए और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें GADYAL NEWS 24/7।